नमस्कार, आज मैं बना रही हूँ पालक का सूप। पालक एक ऐसी हरी पत्तेदार सब्जी है जो सेहत के गुणों से भरपूर है। इसे खाने से शरीर में संक्रमण का खतरा कम हो जाता है और आप कई बीमारियों से बच सकते हैं। इसीलिए इसे अपनी और अपने बच्चों की डाइट में ज़रूर शामिल करिए। आइए पालक का सूप बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की आवश्यकता है जानें। पालक का सूप बनाने के लिए मैंने लिया है पालक, लहसुन, अदरक, प्याज, हरी मिर्च, टमाटर, नमक, काली मिर्च, बटर और फ्रेश क्रीम। सबसे पहले कढ़ाई गरम करके उसमें डाला है बटर, उसे थोड़ा सा मेल्ट कर लिया है। फिर इसमें डाला है लहसुन, अदरक, प्याज। हमें बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ को नहीं पकाना है, सिर्फ इसका कच्चापन ख़त्म करना है। इसके बाद मैंने ऐड किया है टमाटर, हरी मिर्च, नमक, काली मिर्च, पालक की पत्ती, इसको भी मिक्स कर लिया है। पाँच से छः मिनट के लिए ढक कर पका लिया है। इसके बाद इसे ठंडा होने के लिए रख दिया है। फिर बनाया है इसका पेस्ट। अब फिर से कढ़ाई गरम करी है, इसमें डाला है पेस्ट, ऐड करा है थोड़ा सा पानी इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए। फिर डाली है फ्रेश क्रीम, अच्छे से मिक्स करके पाँच से छः मिनट के लिए बॉईल कर लिया है। पालक का सूप रेडी है, गर्मा गर्म सर्व करिए। रेसिपी पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।